अब किसान भाई जो उन्नत प्रगतिशील किसान है, जिसके पास सुविधा है, तो हमारे तरह यहाँ पर जैसे आप देख रहे हैं, हम लोग ड्रिप सिंचाई जो टपकन विधि के माध्यम से यहाँ खेती कर रहे हैं और हम जो मल्चिंग किए हैं प्लास्टिक से, इससे खरपतवार कम होती हो जाती है, तो आप फसल का बढ़वार भी अच्छा हो जाता है, उपज भी अच्छा होता है। और मतलब जो खरपतवार निकालने के लिए जो जो लोगों का कमी लगता है, मतलब लेबर कम लगता है, तो ये इस विधि से भी लोग खेती कर सकते हैं। और इसमें जो मुख्य रूप से जो बीमारी और कीड़ा का जो प्रकोप होता है, तो कीड़ा में जो लाही कीड़ा आप सभी जानते हैं, किसान भाई सभी लोग जानते हैं, बहुत छोटे आकार के होते हैं, झुंड में रहते हैं, कोमल टहनियों, पत्तियों, फूलों से, फलों से भी रस चूस के क्षति पहुंचाते हैं। तो इसके नियंत्रण के लिए जो रोगर दवा है, दो मिलीलीटर एक लीटर पानी में घोलकर हम छिड़काव करके नियंत्रण कर सकते हैं। तो इस तरह से ये जो उन्नत किस्म का बीज हमारा केंद्र से प्राप्त करके किसान भाई इसका सफल खेती कर सकते हैं। अभी भी हमने बहुत सारा किसानों को दिए हैं, जैसे खूंटी और तमाड़ क्षेत्र में भी हमारा जो उन्नत किस्म एच वी एफ बी इकतालीस, इसका बीज हम दिए हैं इस बार खेती करने के लिए, और माझी क्षेत्र में भी दिए हैं। तो किसान भाई इससे लाभान्वित होंगे, जो कि ये दलहनी फसल है, इसमें प्रोटीन रहते हैं, तो इसका खेती किसान भाई सफलतापूर्वक इस क्षेत्र में रबी के मौसम में कर सकते हैं।
जैसा कि हम देख पा रहे हैं सर, इस जो खड़ी फसल है उसके जड़ों में प्लास्टिक डाली गई है। क्या ये प्लास्टिक कितने माइक्रोन की यूज़ किए जाते हैं या कुछ ऐसा को भिन्न भिन्न रंग के यूज़ किए जाते हैं या एक ही रंग के होते हैं? हम किसान भाइयों को हम बताने।
जो आप देख रहे हैं इसी रंग के मिलते हैं, आप काला भी डाल सकते हैं, क्योंकि सफ़ेद जो ट्रांसपेरेंट वाला हम नहीं यूज़ करते हैं, इसमें ऐसा यूज़ करते हैं जैसे अंदर में लाइट ना घुसे। तो हमारा जो ऐसे भी तो खरपतवार आपको देखा है, इधर अंदर से खरपतवार नहीं निकाल रहा है, तो मुख्य रूप से हमको जो कम पानी भी देना पड़ता है इसमें, जो कि पानी डायरेक्ट हमारा जो सूरज सूरज किरण से संपर्क नहीं हो रहा है, तो इससे हमारा नामी भी बना रह रहा है और साथ साथ मुख्य रूप से जो खरपतवार है उसका नियंत्रण हो रहा है। क्योंकि नहीं तो हम तीन चार बार हमको खरपतवार निकालना पड़ता था, वो चीज़ इसमें नहीं हो रहा है, तो वो खर्चा हमारा बच जा रहा है। साथ ही साथ जो कि टपकन विधि से कर रहे हैं तो उससे भी हमारा पानी का भी खर्चा कम हो रहा है।